राजस्थान की राजनीति में जो सियासी उबाल आ रहे हैं, रोज नित नए तूफान आ रहे हैं, उन सब के बीच, इन नेताओं के समर्थकों के बीच में भी एक अलग सी जंग छिड़ जाती है। और इन सारे जुबानी जंगों को मद्देनजर रखते हुए एक फॉर्मूला निकलकर सामने आ रहा है, वो है Pilot plus Beniwal equals to Kaswan करके अब कांग्रेस बीजेपी को हराने की रणनीति बना रही है। जी हां, सही सुना आपने। तो किस तरह से ये रणनीति कारगर साबित होगी या नहीं, और किस तरह से पायलट और बेनीवाल के जो समर्थक हैं वो एक दूसरे के आमने सामने हो गए हैं, इन सारी चीजों पर हम बात करेंगे, इसलिए जुड़े रहिएगा आखिर तक मेरे साथ। नमस्कार, मैं हूं चेतना शर्मा और आप देखना शुरू कर चुके हैं rajasthan samwad. तो जब हम अ, सोशल मीडिया के जमाने में जी रहे हैं, जहां पर हर एक खबर एक ट्वीट के माध्यम से, एक हर एक चीज आपके पास अवेलेबल होती है, तो जैसे ही गलियारों में, राजनीतिक गलियारों की चर्चाएं फैलने लगती हैं, वैसे ही इन नेताओं के समर्थक जो इन्हें फॉलो करते हैं, जो इनके फैंस होते हैं, वो आपस में भिड़ पड़ते हैं। इसी का एक एग्जाम्पल अभी हाल ही में देखने को मिला, जब rahul kaswan ने कांग्रेस पार्टी को ज्वाइन किया और इसी खबर के जैसे ही गलियारों में फैलने की खबर आई तो देखिए क्या हुआ है। ट्विटर पर मैं आपको दिखाती हूं, अमरेंद्र खलबली के ट्विटर हैंडल से एक ट्वीट किया गया जो वाकई में काफी मजेदार है। आप देखिएगा, मैं आपको पढ़कर भी सुनाऊंगी हर चीज, हर वो कमेंट जो इन दोनों समर्थकों के बीच में चल रही है। और इस जंग का जो टाइटल इन्होंने रखा है वो ये है, Pilot boys versus Beniwal boys. इन दोनों गुटों के बीच में ये जंग चल रही है। तो अमरेंद्र खलबली के ट्विटर हैंडल से बोला जा रहा है कि वो तो rahul kaswan के साथ पायलट साहब की फोटो नहीं है, वरना अब तक पायलट बॉयज ने कहर ढा दिया होता। किस टाइटल के साथ? चूरू में पायलट साहब ने किया उलटफेर टाइटल के साथ। और इसे बोलकर चुटकी ली जा रही है और कहा जा रहा है कि फोटो तो बेनीवाल साहब के साथ है, पर rahul kaswan को पांच दिन पहले ही आरएलपी बॉयज ने चूरू से आरएलपी प्रत्याशी घोषित कर दिया था और कांग्रेस गठबंधन में आरएलपी को तीन सीटें भी दे दी थी। तो ये सब चीजें राजनीतिक गलियारों से निकलकर इन सोशल मीडिया पर इस तरह से होती हैं और जितना हम अनुमान लगाते हैं उनसे कहीं ज्यादा ये चीजें वायरल होती हैं। इन पे समर्थक आपस में भिड़ते हैं और ना जाने कितने तरह की यहाँ पर तर्क और वितर्क संगत बातें यहाँ पर की जाती हैं। तो ये देखिए यहाँ पर जो इन्होंने लिखा है Pilot boys versus Beniwal boys, तो ये इन्होंने इस ट्विटर वॉर जो जुबानी जंग चल रही है उसको टाइटल दे दिया है और कहा गया है कि हर चीज कांग्रेस में पायलट के हिसाब से नहीं चलती। इनके साफ-साफ कहना यह है कि पायलट को आ, कोई पूछता नहीं है कांग्रेस में, जितनी ज्यादा पायलट समर्थकों ने उनके लिए माहौल बना रखा है राजनीतिक तौर पर, सोशल मीडिया पर। लेकिन जो असलियत है, इनका मानना है कि पायलट को इतनी तवज्जो नहीं दी जाती और इन्हीं को जवाब देते हुए नीचे क्या कहा गया है कई ट्विटर हैंडल के जरिए, वो मैं अभी आपके साथ शेयर करूंगी। तो इनको जवाब देते हुए मनमोहन चेची जी कह रहे हैं कि पायलट से पूछा है, इधर इन्होंने वीडियो भी डाला है खड़गे साहब का, और ये उस समय का है जब rahul kaswan को सदस्यता दिलाई जा रही थी कांग्रेस की, और उसके बाद जो बाइट दी गई है उसमें ये खड़गे अपने मुंह से साफ-साफ कह रहे हैं कि हमने पायलट जी से पूछा, मैडम गांधी से पूछा और जितने भी लीडर्स हैं उन सबसे पूछ, पूछने के बाद ही ये डिसीजन लिया गया था और rahul kaswan को कांग्रेस में शामिल किया गया था। और ये वीडियो डाल के अमरेंद्र को यहाँ पर जवाब दे रहे हैं ये, और इन्हीं को फॉलो करते हुए अमरेंद्र खलबली वापस से कहते हैं कि कांग्रेस से प्यार नहीं लेकिन बीजेपी से नफरत भी नहीं है। यहाँ पर कांग्रेस, पायलट और बेनीवाल से ये वॉर उठकर कांग्रेस और बीजेपी पर आकर टिक गया है। और यहाँ पर कई लोग अपने अपने बातों को रख रहे हैं अपने ट्विटर हैंडल से। राजस्थानी हिंदू का जो ट्विटर हैंडल है उन्होंने क्या लिखा है मैं आपको बताती हूँ। समर्थकों के हिसाब से तो कांग्रेस के सभी काम पायलट साहब की वजह से होते हैं, वो बात अलग है कि कांग्रेस में पायलट को कोई पूछता नहीं है। इन्होंने अपनी मंशा तो जाहिर कर दी, जो ये सोचते हैं वो जाहिर कर दिया, लेकिन यहाँ पर ये सवाल जो इन्होंने कमेंट किया है इससे कई बड़े सारे सवाल यहाँ पर खड़े होते हैं। वो ये है कि इस बार ऐसा क्या हो गया कि ना तो पायलट और ना ही गहलोत और ना ही डोटासरा, तीनों बड़े कद्दावर नेताओं ने चुनाव लड़ने से मना कर दिया। कहीं ना कहीं हार का ठीकरा अपने सर पर नहीं लेना चाहते ये तीनों नेता, और इसीलिए इन्होंने इतनी मान मनोबल करने के बावजूद भी, अ, इन्होंने मना कर दिया चुनाव लड़ने के लिए। और कहीं ना कहीं ये सारी चीजें उस ओर इशारा करती हैं जो इन्होंने यहाँ पर कमेंट किया है। यहाँ पर सवाल इसलिए भी खड़े हो रहे हैं कि पायलट के मना करने के बाद जो उनका सेकेंडरी ऑप्शन था, आप देख लीजिए कि पायलट के जो क्षेत्र में आप टोंक सवाई माधोपुर क्षेत्र से लड़ने की खबरें आ रही थी, उन सब पर विराम पहले भी लग चुका था। पायलट ने साफ कह दिया था कि मैं लड़ूंगा नहीं, लेकिन अब हरीश मीणा को टिकट देकर इस चर्चा पर भी विराम लगा दिया गया है। और यहाँ पर लोगों के बीच में ये चर्चा का विषय बना हुआ है अलग-अलग तरीके से, और कांग्रेस में पायलट की स्थिति पर, पायलट के वजूद पर यहाँ पर सवाल उठाए जा रहे हैं।
और इन्हीं को फॉलो करते हैं फार्मर के ट्विटर हैंडल से आप देख लीजिए, यहाँ पर बोला जा रहा है कि RLP boys rock on, Pilot boys shock. तो ये सीधी सीधी जो जंग है वो बेनीवाल समर्थक और पायलट समर्थक के बीच में हो रही है और किसी तरीके से इनको अमरिंदर खलबली फिर से जवाब दे रहे हैं, नहीं दोनों ही रॉक ऑन है और पायलट बॉयज का और आरएलपी को, दोनों को कांग्रेस और कांग्रेस और आरएलपी के गठबंधन होने का इंतजार है। तो कहीं ना कहीं व्यंग्य से शुरू हुआ ये सिलसिला यहाँ पर आकर थमता है और दोनों ही इस बात को कह रहे हैं कि दोनों के समर्थक यहाँ पर आकर एकजुट होते हुए दिखाई दे रहे हैं और कह रहे हैं कि कुछ भी हो। और जैसा कि राजनीतिक गलियारों में भी चर्चाएं चल रही है कि बाड़मेर जैसलमेर जो लोकसभा सीट है वहां पर और नागौर जो सीट है वहां पर अगर गठबंधन नहीं हुआ तो कांग्रेस की हालत वहां पर खस्ता हो जाएगी। और जिस तरीके से पायलट बेनीवाल और जो फॉर्मूला मैंने आपको बताया था कि कस्वां को लाकर जो समीकरण बनाना चाह रही है कांग्रेस बीजेपी को टक्कर देने के लिए, वो वाकई में सुनने में काफी दिलचस्प लेता दिखाई देता है, लेकिन जब इसको असलियत में ग्राउंड लेवल पर लाकर देखते हैं तो बेनीवाल को कोई भी पायलट समर्थक नेता नहीं चाहता है कि वो कांग्रेस में आए, कांग्रेस के साथ गठबंधन करें। और कांग्रेस में अगर जाट नेताओं की फहरिस्त आप देखेंगे तो वैसे भी वहां पर बड़ी लंबी आपको फहरिस्त दिखाई देगी, इसीलिए भी वहां पर hanuman beniwal फिट नहीं बैठते हैं। और अगर सोशल मीडिया के गलियारों की ही जब हम बात करते हैं तो सोशल मीडिया पर कई सारे कमेंट्स मैं ऐसे भी देखती हूँ, सुनती हूँ, पढ़ती हूँ कि अगर गठबंधन ही करना है आरएलपी को तो वो बीजेपी के साथ करे, लेकिन बीजेपी के साथ वो इसलिए नहीं कर सकते क्योंकि वहां पर उनकी कॉम्पिटिटर ऑलरेडी यानी कि ज्योति मिर्धा ऑलरेडी वहां पर हैं और उनको वहां पर तवज्जो मिल रही है, तो बेनीवाल को नहीं मिलेगी। ये बेनीवाल अच्छे से जानते हैं, इसलिए जानते बूझते हुए अब वो बीजेपी से तो गठबंधन नहीं करेंगे, लेकिन नागौर और बाड़मेर की जो सीट है जिस पर वो अपने पत्नी को, अपने भाई को लड़वाना चाह रहे हैं, तो इन सारे राजनीतिक समीकरणों को देखते हुए किस तरीके से फैसला लिया जाएगा इन सीटों पर, ये तो आने वाला वक्त बताएगा। लेकिन जो इस समर्थकों की ट्विटर वॉर जो मैंने आपको बताई है आपके सामने, ये कहीं ना कहीं उन प्रश्नों की तरफ इशारा करती है जो मैंने उठाए थे कि ऐसा क्या हुआ कि ना पायलट, ना गहलोत और ना ही डोटासरा चुनाव लड़ना चाहते हैं, और कहीं ना कहीं क्या उनको यह अंदेशा है कि अगर हार हुई तो इस हार का ठीकरा किसके सर पर फूटेगा, इसीलिए वो चुनाव नहीं लड़ रहे हैं। कौन सी ऐसी बात है जो इस सब चीजों के पीछे छुपी हुई है, ये तो ये नेता ही जानते हैं या फिर आने वाला वक्त ही बता पाएगा, लेकिन आप जरूर बता सकते हैं कि ऐसा कौन सा बड़ा कारण रहा होगा जो ये तीनों दिग्गज नेता चुनाव लड़ना नहीं चाहते हैं। बाकी समर्थक, समर्थक तो देखिए, अगर आप नेताओं के समर्थक हैं तो अपने अपने समर्थकों के लिए आप लड़ेंगे ही, लेकिन इनकी लड़ाई के बीच में से जो ये समीकरण नए निकलकर सामने आ रहे हैं वो वाकई में काफी दिलचस्प हैं। और किस तरह से ये जो फॉर्मूला हमने आपको बताया है Pilot plus Beniwal equals to Kaswan का, इसको किस तरह से कांग्रेस फ्लोर पर लेकर जा पाती है और बीजेपी के सामने कड़ी टक्कर दे पाती है, ये भी आने वाला वक्त बताएगा। लेकिन आप जरूर बता सकते हैं कैसा लगा आपको ये वीडियो, कमेंट करके बताइएगा जरूर अपनी राय, और ऐसे ही और वीडियोस के लिए देखना ना भूलेगा rajasthan samwad. नमस्कार।
कोरोना सोलटेक क्वालिटी, डेडिकेशन और कस्टमर सेटिस्फेक्शन को प्रायोरिटी पर रखते हुए हर इंडस्ट्री की इलेक्ट्रिसिटी में कॉस्ट सेविंग कराने और उन्हें रिन्यूएबल एनर्जी की ताकत देने के लिए लगातार काम कर रहा है, क्योंकि कोरोना सोलटेक में हमारा मानना है कि देश के रिसोर्सेज को सस्टेनेबल बनाने के लिए ज़रूरी है कि हम सबका उसमें बड़ा कंट्रीब्यूशन हो। इसीलिए सोलर प्रोजेक्ट्स की टाइमली डिलीवरी करते हुए एक पार्टनर की तरह आपकी इंडस्ट्री को हम अपडेट करते हैं और हमेशा आपकी सर्विस के लिए तत्पर रहते हुए सोलर एनर्जी का पूरा पोटेंशियल आपको मिले, इसी दिशा में काम करते हैं।